आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने युवाओं से स्वदेशी मोबाइल ऐप बनाने का आह्वान किया। कोरोना वायरस के सक्रिय प्रकरणों में कमी, प्रदेश देश में पंद्रहवें नंबर पर पहुंचा। इंदौर जिले के सांवेर में दो हजार तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए की सिंचाई परियोजना को मंजूरी। प्रदेश में आज श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है गुरु पूर्णिमा का पर्व। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के बावनवें अंक में आज सुनिए खंडवा जिले में बांस कलाकृतियों से आत्मनिर्भर बनकर अंतर्राष्ट्रीय पहचान बना रही महिलाओं की कहानी। अब समाचार विस्तार से। चीन के साथ सीमा पर चल रहे तनाव और चीन के उनसठ मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगाए जाने के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवाओं और स्टार्टअप कंपनियों से स्वदेशी मोबाइल ऐप बनाने का आह्वान किया है। श्री मोदी ने कल सर्वोत्तम भारतीय ऐप की पहचान करने के लिए आत्मनिर्भर भारत नवाचार प्रतिस्पर्धा की घोषणा की। श्री मोदी ने लिंक्डइन पर लिखे एक पोस्ट में कहा कि e learning, work from home, gaming, business, मनोरंजन, कार्यालय कार्य और सोशल नेटवर्किंग के मौजूदा ऐप को बढ़ावा देने तथा नए ऐप विकसित करने के लिए सरकार पूरा सहयोग देगी। कोरोना वायरस और एक्टिव पॉजिटिव रोगी संख्या में कभी दूसरे क्रम पर रहा मध्यप्रदेश अब देश में पंद्रहवें नंबर पर आ गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल प्रदेश में कोरोना स्थिति की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने बताया कि प्रदेश का रिकवरी रेट छिहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत हो गया है। इस बीच प्रदेश में कोरोना संक्रमित लोगों की संख्या पंद्रह हजार के करीब पहुंच गई है। वहीं इनमें से ग्यारह हजार तीन सौ से ज्यादा लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। इंदौर से हमारे संवाददाता ने बताया है कि पिछले 24 घंटों के दौरान जिले में 23 नए मरीज मिलने से संक्रमितों की संख्या चार हजार आठ सौ तैंतीस हो गई है। वहीं 45 मरीजों के कोरोना संक्रमण से मुक्त होने के साथ ही अब तक तीन हजार सात सौ बहत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। उज्जैन में कल दो नए मरीज मिले, वहीं पांच लोगों के स्वस्थ होने पर उन्हें अस्पताल से छुट्टी दी गई। वर्तमान में जिले में महज पंद्रह सक्रिय प्रकरण बचे हैं। खंडवा में तीन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिससे जिले में संक्रमितों की संख्या तीन सौ तीस हो गई है। उधर ग्वालियर में कल कोविड नाइन्टीन के पैंसठ मामले सामने आए। मुरैना में कल जिला चिकित्सालय के डॉक्टर और उनकी पत्नी सहित छत्तीस लोग संक्रमित पाए गए हैं। मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए जिले के नगरीय क्षेत्रों में आज कर्फ्यू रहेगा। शिवपुरी में नौ नए मरीजों के साथ प्रभावितों की संख्या तिरपन हो गई है। हालांकि इनमें से चौंतीस लोग स्वस्थ हो चुके हैं। दमोह जिले के हटा में कल चार युवकों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। कटनी जिले के शाहनगर में पदस्थ बैंक प्रबंधक और एक कर्मचारी की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद सतहत्तर लोगों के सैंपल लिए गए हैं। नीमच में कल तीन नए मामले सामने आए हैं। अशोकनगर के मुंगावली में भी एक मरीज मिला है। वहीं सीहोर के इछावर में एक युवती कोविड नाइन्टीन से पीड़ित पाई गई।
टीकमगढ़ जिले में कल नौ प्रकरण मिले हैं। वहीं सतना में सक्रिय प्रकरणों की संख्या चौदह हो गई है। रतलाम में शनिवार को दो नए मरीज मिले। वहीं हरदा में सात सैंपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। धार में भी दो नए मरीजों के साथ संक्रमितों की संख्या एक सौ इक्यासी हो गई है। हालांकि इनमें से एक सौ उनसठ लोग स्वस्थ हो चुके हैं। रायसेन के ओबेदुल्लागंज में रैपिड एक्शन फोर्स के छह जवानों की दूसरी रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद कल उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया। माध्यमिक शिक्षा मंडल ने कल दसवीं का परिणाम घोषित कर दिया। इस बार बासठ दशमलव आठ चार प्रतिशत छात्र पास हुए हैं। परिणाम और अंकों को लेकर कोई संदेह होने पर विद्यार्थी अपने अंकों का सत्यापन पंद्रह दिन के अंदर एमपी ऑनलाइन के पोर्टल और कियोस्क के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इस बीच भिंड से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में किसान की बेटी रोशनी ने प्रदेश में आठवां स्थान हासिल किया है।
भिंड जिले के मेहगांव क्षेत्र के अंजनौल गाँव के एक किसान की बेटी ने शासकीय कन्या स्कूल में पढ़कर प्रदेश की प्रवीण सूची में आठवें स्थान का गौरव हासिल किया है। वह प्रशासनिक सेवा में जाकर आईएएस अधिकारी बनना चाहती है। वह प्रतिदिन साइकिल से नियमित 12 किलोमीटर दूर बसे अंजनौल गाँव से मेहगांव पढ़ने जाती थी। आकाशवाणी के लिए अनिल शर्मा।
वहीं प्रदेश में नवा स्थान हासिल करने वाली मंडला जिले की पलक सुखवानी ने आकाशवाणी से बातचीत में भविष्य की योजनाओं को लेकर चर्चा की।
मेरा क्लास टेंथ में 98.67 परसेंट बने हैं। मेरे को आगे चल के बायोलॉजी लेना है because मेरे को आगे चल के डॉक्टर बनना है। I want to become a eye specialist doctor.
Niwari के छात्र ऋषभ साहू ने प्रदेश की प्रावीण्य सूची में नौवां स्थान हासिल किया है। वहीं पन्ना जिले के पांच बच्चों के प्रावीण्य सूची में शामिल होने पर कलेक्टर ने उन्हें सम्मानित किया।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। राज्य सरकार ने इंदौर जिले के लिए दो हजार तीन सौ अट्ठावन करोड़ की सांवेर उद्वहन माइक्रो सिंचाई परियोजना को मंजूरी दे दी है। जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट ने बताया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रालय में आयोजित बैठक में इसे स्वीकृत किया गया। गौरतलब है कि इस परियोजना से इंदौर जिले के एक सौ बयासी ग्रामों की पैंसठ हजार हेक्टेयर, खरगोन जिले के अस्सी ग्रामों की तेरह हजार हेक्टेयर और उज्जैन जिले के दस गांवों की दो हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। प्रदेश में आज गुरू पूर्णिमा का पर्व श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है। हालांकि कोरोना संक्रमण के चलते इस साल परंपरागत कार्यक्रम के आयोजन नहीं होंगे। लोग घरों में रहकर ही गुरू की आराधना करेंगे। जबलपुर में ग्वारी घाट स्थित सिद्ध गणेश मंदिर में गुरू पूर्णिमा पर्व मनाया जाएगा। खंडवा में आज से 10 जुलाई तक दादाजी धुनी वाले मंदिर को बंद रखने का निर्णय लिया गया है।
भंडारों और धार्मिक जुलूसों पर भी प्रतिबंध रहेगा। वहीं बैतूल में पुलिस अधीक्षक सिमाला प्रसाद ने जिले के श्रद्धालुओं से गुरू पूर्णिमा पर्व पर खंडवा न जाने की अपील की है। धार में भी गुरू पूर्णिमा उत्साह के साथ मनाई जा रही है। उज्जैन से हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज गुरू पूर्णिमा का पर्व हर्षोल्लास के साथ जिले में मनाया जा रहा है।
अब की बार कोरोना संक्रमण कोविड 19 के चलते जहां संस्थानों और आश्रमों में गुरु पूजन के कार्यक्रम के लिए समय आरक्षित किया गया है, वहीं कुछ धार्मिक संस्थानों में यह पूजन ऑनलाइन भी होगा। भगवान श्री कृष्ण की शिक्षा स्थली उज्जैन, जो कि गुरु सांदीपनि की नगरी है, यहीं से शिक्षा अर्जित कर श्री कृष्ण विश्व गुरु बने थे। आकाशवाणी समाचार के लिए उज्जैन से हेमेंद्र नाथ तिवारी।
हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर ने एक साल पूरा कर लिया है। आज इसके बावनवें अंक में सुनिए खंडवा जिले में बांस कलाकृतियों से आत्मनिर्भर बन रही महिलाओं की कहानी।
कोरोना महामारी जैसी विपरीत परिस्थितियों में खंडवा जिले के बाराकुंड गांव की 30 महिलाओं ने अपनी अनूठी पहल से समाज में आपदा को अवसर में बदलने का सशक्त उदाहरण पेश किया है। बाराकुंड की इन महिलाओं ने अपने स्वसहायता समूह द्वारा बांस से बनाई गई rakhi, candle stand, jewellery, mobile stand, कान की बाली और अन्य कलाकृतियों को अमेरिका और अन्य देशों में बेचकर लॉकडाउन के दौरान भी हजारों रुपए कमाए हैं।
मेरा नाम रिंकी है। मैं ग्राम बाराकुंड जिला खंडवा में रहती हूँ। हमारे यहाँ महिला समूह द्वारा बांस से बनी वस्तुएं जैसे फूल डाली, ट्रे, मोबाइल स्टैंड, बास्केट आदि बनाए जा रहे हैं। हमारे यहाँ महिला समूह के माध्यम से काम किया जा रहा है। हम लोग चाहते हैं कि हमारी कलाकारी की पहचान विश्व स्तर पर हो।
मेरा नाम लक्ष्मी बघेल है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मुस्त संस्थान के माध्यम से अमेरिका सहित विभिन्न देशों में बिक्री की जा रही है।
दरअसल मुश्त समाज सेवा समिति नामक संगठन यहां बांस से बनी विभिन्न वस्तुओं के विक्रय के लिए काम कर रही है। कंपनी के फाउंडर तौशीफ ने बताया है कि संस्था ने इन महिलाओं को प्रशिक्षण देकर उन्हें अंतर्राष्ट्रीय मार्केट भी उपलब्ध कराया है, जिससे महिलाओं को अच्छी आमदनी हो रही है।
हम लोग महिलाओं के साथ खास तौर पे काम कर रहे हैं उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए। यहाँ पर महिलाओं के साथ बांस से बनने वाली सामग्रियों पे काम कर रहे हैं। अलग अलग तरह की कलाकृतियां बनाकर उसे नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट तक ले जाने का प्रयास करते हैं। हमारे यहाँ का जो भी प्रोडक्ट महिलाएं बनाती हैं उसको हम अभी तक कैलिफोर्निया और पोर्चुगल में सेल कर पाए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को खंडवा जिले की इन महिलाओं ने न केवल साकार किया है, बल्कि वे अपने परिवारों को भी आर्थिक रूप से सशक्त बना रही हैं। खंडवा से हीरालाल लोंगरे के साथ समाचार कक्ष से मैं दीपा सिंह।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री प्रहलाद पटेल आज से दो दिवसीय नरसिंहपुर प्रवास पर रहेंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी मुकुल वासनिक आज भोपाल में विधानसभा उपचुनाव प्रभारियों से चर्चा करेंगे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा आज ग्वालियर विधानसभा क्षेत्र की वर्चुअल रैली को संबोधित करेंगे। इंडिगो एयरलाइंस की चार्टर्ड फ्लाइट बीती रात एक सौ तिरपन यात्रियों को कुवैत से लेकर इंदौर पहुंची। इनमें इंदौर के बारह यात्री शामिल हैं। और लोक परिवहन की सुगम व्यवस्था न होने के कारण उच्च माध्यमिक शिक्षक और माध्यमिक शिक्षक के चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन की कार्रवाई स्थगित कर दी गई है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने युवाओं से स्वदेशी मोबाइल ऐप बनाने का आह्वान किया। कोरोना वायरस के सक्रिय प्रकरणों में कमी, प्रदेश देश में पंद्रहवें नंबर पर पहुंचा। इंदौर जिले के सांवेर में दो हजार तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए की सिंचाई परियोजना को मंजूरी। प्रदेश में आज श्रद्धा के साथ मनाया जा रहा है गुरु पूर्णिमा का पर्व। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज आपने सुनी खंडवा जिले में बांस कलाकृतियों से आत्मनिर्भर बनकर अंतर्राष्ट्रीय पहचान बना रही महिलाओं की कहानी। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।